इस पे हम देखते हैं RBC और WBC में डिफरेंस। RBC लाल रुधिर कणिकाएँ और श्वेत रुधिर कणिकाएँ। तो जो लाल रुधिर कणिकाएँ होती है इसका जीवन काल 120 दिन का होता है, जबकि जो श्वेत रुधिर कणिकाएँ होती है इनका जीवन काल इनसे कम होता है, कम समय तक ही ये जीवित रहते हैं। और जो लाल रुधिर कणिकाएँ हैं एक वयस्क मनुष्य में 50 लाख प्रति घन मिलीमीटर रक्त होती है, जबकि जो WBC होती है इसमें 6000 से 8000 प्रति घन मिलीमीटर रक्त होता है। RBC का आकार क्या होता है? गोलाकार तथा बायोकॉनकेव होता है। और WBC होती है इनका आकार निश्चित नहीं होता है, ये कोई भी आकार की होती हैं। नेक्स्ट है ऑक्सीजन संवहन द्वारा इसका प्रमुख कार्य है। जो RBC होती है इनका प्रमुख कार्य क्या है? ऑक्सीजन संवहन है, जबकि जो WBC है इनका मुख्य कार्य है शरीर को संक्रमण से बचाना। और जो हीमोग्लोबिन है ये इसका लाल वर्ण के कारण रुधिर का रंग लाल होता है और हीमोग्लोबिन के अभाव के कारण यह रंगहीन होता है। तो RBC लाल कलर की दिखाई देती है, क्यों दिखाई देती है? हीमोग्लोबिन के कारण।